Everyone, welcome to Vidyashri Academy. I hope you are doing well. आज हम पढ़ने वाले हैं 22 और 23 नवंबर का करंट अफेयर। करंट अफेयर की शुरुआत हम अपने थॉट से करेंगे। विरासत से नहीं होंगे सियासत के फैसले, उड़ान तय करेगी कि आसमां किसका होगा। तो हमारा हमारी जो मेहनत है, हमारा जो पढ़ाई के प्रति, लक्ष्य के प्रति जो डेडिकेशन है, उसी से डिसाइड होगा कि हम भविष्य में क्या करने वाले हैं। और हमारी सियासत का फैसला हम खुद करेंगे, हमारी मेहनत करेगी। तो अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आगे बढ़ते हैं और पढ़ना शुरू करते हैं। आज हम 22 और 23 दोनों दिन का करंट अफेयर पढ़ेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है, वर्ल्ड टेलीविज़न डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड टेलीविज़न डे कब मनाया जाता है? तो 21 नवंबर को विश्व टीवी दिवस मनाया जाता है। ये टेलीविज़न टीवी ट्यूबरकुलोसिस वाला नहीं है, ये टेलीविज़न टीवी वाला है जो हम देखते हैं। तो 21 नवंबर को मनाया जाता है, ये आपको याद रखना है। और जो टेलीविज़न है इसकी खोज किसने की थी, अगर आपको पता है तो आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। फिर 5G का शुभारंभ कब हुआ था? तो 5G का शुभारंभ इंडिया में कब हुआ है? 1 अक्टूबर 2022 से हुआ है। और किस कंपनी ने किया है? जियो रिलायंस ने किया है, ये भी आपको याद रखना है। फिर जियो सैटेलाइट ऑर्बिट, जो जियो स्टेशनरी ऑर्बिट होता है, जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में कितने किलोमीटर तक का सैटेलाइज सैटेलाइट हम मतलब भेज सकते हैं? तो छत्तीस हज़ार किलोमीटर। यदि आपने साइंस एंड टेक वाली क्लास मेरी नहीं देखी है तो मैंने दो लेक्चर डाले हैं जिसमें हमने basic introduction science and tech का पढ़ा है, उसे आप देख लीजिए, जिसमें ऑर्बिट्स क्या होते हैं, उनकी कितनी क्लास होती हैं, कितने किलोमीटर तक, कितने कितने किलोमीटर तक कौन सा सैटेलाइट जा सकता है, किस प्रकार के सैटेलाइट होते हैं, ये सब मैंने एक्सप्लेन किया है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख लीजिएगा। फिर जो जियो स्टेशनरी ऑर्बिट होते हैं उनमें क्या कम्युनिकेशन सैटेलाइट जो है वो जाते हैं। विश्व रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? तो तेरह फरवरी को रेडियो दिवस मनाया जाता है। तो ये सब गाने रेडियो के द्वारा पुराने ज़माने में सुने जाते थे, अभी भी कई लोग सुनते हैं। तो विश्व रेडियो दिवस तेरह फरवरी को मनाया जाता है। टीबी हारेगा देश जीतेगा, जो ट्यूबरकुलोसिस माइक्रोबैक्टीरियम है, इसकी निदान के लिए, इसको पूरी तरीके से ख़त्म करने के लिए भारत सरकार ने एक मिशन रखा है, टीबी हारेगा देश जीतेगा, जिसका जो टाइम पीरियड रखा है इसको हमें कब तक कंप्लीट करना है? 2025 तक। लेकिन यदि क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है आपसे कि जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है वो टीबी को ख़त्म करने का भारत से टारगेट कब तक रख कब तक का रखा है, तो 2030 तक रखा है। लेकिन भारत ने बोला है कि 2025 तक हम क्या करेंगे, टीबी को पूरी तरीके से ख़त्म कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकोबारी होदी, ये होदी है, याद रखिए, निकोबारी होदी शिल्प एक अंडमान निकोबार में एक जीआई टैग की मांग की गई है निकोबारी होदी के लिए। तो ये निकोबारी होदी क्या है, ये एक प्रकार की नाव होती है, इस तरीके से कुछ इसका स्ट्रक्चर रहता है। तो इसको जीआई टैग बोला गया है कि इसको जीआई टैग मिलना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही पुराना कल्चर है अंडमान निकोबार का। जो यहाँ पर निकोबारी जनजाति है वो इस तरीके की नाव यूज़ करती है जिसमें जिसकी जो लंबाई होती है, इसकी जो लंबाई होती है वो इसकी चौड़ाई के बारह गुना होती है। सॉरी, जो हाँ, जो इसकी लंबाई होती है वो इसकी चौड़ाई के बारह गुना होती है। ये फैक्ट आपको याद रखना है। इसीलिए बोला गया है कि निकोबारी होदी को जीआई टैग जीआई टैग मिलना चाहिए। अब निकोबारी से ही आपको याद याद आ जाएगा कि अंडमान निकोबार में ये होती है। फिर और क्या, जीआई टैग एक्ट जो है वो कब आया था, तो वो उन्नीस सौ निन्यानवे में जीआई टैग एक्ट आया था। सबसे पहला जीआई टैग मिला था 2004 में, जो दार्जिलिंग है वेस्ट बंगाल में, उसकी चाय को। तो ये भी आपको याद रखना है। फिर जीआई टैग कितने साल के लिए मिलता है, तो किसी भी प्रोडक्ट के लिए जो जीआई टैग मिलता है वो टेन ईयर के लिए मिलता है। लेकिन पेटेंट की बात करते हैं तो जो पेटेंट होता है वो ट्वेंटी ईयर के लिए मिलता है। ये सब आपको याद रखना है। फिर अंडमान निकोबार से रिलेटेड और कौन-कौन से फैक्ट हैं कि सक्रिय ज्वालामुखी जो एकमात्र है भारत का वो कौन सा है, बैरन द्वीप है, बैरन आइलैंड है, जो कहाँ पर है, अंडमान निकोबार में स्थित है। ये भी आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में सीता माता की 251 फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी। अब देखिए, आपने सुना होगा भगवान राम की मूर्ति स्थापित की जाएगी, तो ये सब तो आपने सुना होगा। लेकिन अब बात, अब जो हम मूर्ति स्थापित करने जा रहे हैं, मतलब बिहार राज्य कर रहा है, वो है माता सीता की मूर्ति। इसकी ऊंचाई याद रखिएगा 251 फीट है और ये कहाँ स्थापित होने वाली है, बिहार में स्थापित होने वाली है। तो यहाँ पर एक सीतामढ़ी जिला है बिहार में, वहाँ पर इसकी स्थापना की जाएगी। और भारत का पहला सांस्कृतिक दूतावास जो है वो भी कहाँ बन रहा है, वो भी यहीं पर बिहार में बन रहा है, इसको याद रखिएगा। कुछ और मूर्ति जैसे जो स्टैचू ऑफ पीस है, तो स्टैचू ऑफ पीस कहाँ पर है, स्टैचू ऑफ पीस आपको स्टैचू ऑफ यूनिटी से कंफ्यूज नहीं होना है। स्टैचू ऑफ यूनिटी तो कहाँ पर है, राज गुजरात में है, इसको याद रखिएगा। लेकिन जो स्टैचू ऑफ पीस है वो राजस्थान में है, पाली एक स्थान है यहाँ पर, वहाँ पर स्टैचू ऑफ पीस है। अगर स्टैचू ऑफ नॉलेज पूछा जाता है तो स्टैचू ऑफ नॉलेज कहाँ पर है, ये लातूर महाराष्ट्र में है। और स्टैचू ऑफ नॉलेज के रूप में किसकी प्रतिमा स्थापित की गई है, most knowledgeable person mister Bhimrao Ambedkar ji. इनका नाम आप याद रखिएगा कि स्टैचू ऑफ नॉलेज किसके सम्मान में स्थापित किया गया है, तो वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को याद करते हुए लातूर महाराष्ट्र में उसकी स्थापना की गई है। फिर विश्वास स्वरूपम, विश्वास स्वरूपम प्रतिमा किसकी है, तो सबसे पहले तो ये याद रखिए कि, कि शिव जी की प्रतिमा है।
शिव जी की प्रतिमा की स्थापना राजस्थान में की गई है जिसका नाम है विश्वास स्वरूपम। यदि आपको इस प्रतिमा की हाइट पता है तो आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। तो इतने स्टैचू आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, 53वां फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया में Indian film personality of the year का अवार्ड किसे मिला है? तो ये चिरंजीवी हैं, इनकी बहुत सारी मूवी साउथ के बहुत ही फेमस हीरो हैं, इनको आपने ज़रूर देखा होगा। तो इनको कौन से नंबर का है ये फेस्टिवल? तो ये 53वां फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया है जो Indian film personality of the year का अवार्ड किसे मिला है? चिरंजीवी को मिला है। क्या आपको पता है कि दो, 2021 में दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसे मिला था? तो भी, तो ये साउथ के बहुत ही फेमस अभिनेता हैं, हीरो हैं, जिनका नाम है रजनीकांत। तो रजनीकांत जी को दादा साहेब फाल्के, अ, फाल्के पुरस्कार मिला था 2021 में, लेकिन 2022 में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किसे मिला है ये आपको बताना है। Satyajit Ray life time achievement award मिला है कार्लोस को, इनका भी नाम आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वोत्तर भारत का पहला क्षेत्रीय यूनानी चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थापित किया गया है? देखिए, जब भी कोई नॉर्थ ईस्ट का जो, अ, जो स्टेट चर्चा में रहता है तो उसे हमें बहुत अच्छे से याद करना पड़ता है। तो जो असम है, असम में क्या है? सिलचर। सिलचर का नाम आपने सुना होगा। तो ये पूर्वोत्तर भारत का पहला क्षेत्रीय यूनानी चिकित्सा अनुसंधान संस्थान है। याद रखिएगा, यूनानी, यदि आपने आयुष के बारे में पढ़ा होगा तो आपको पता होगा आयुष क्या है, आयुष का फुल फॉर्म क्या है, आयुष विभाग की स्थापना कब हुई, ये सब फैक्ट आपको पता होनी चाहिए। आयुष का मतलब होता है आयुर्वेद, यूनानी, आयुर्वेद, योगा, यूनानी, सिद्धा और होम्योपैथी। जो आयुष है ये क्या है, एक प्राचीन पद्धति है जिसके द्वारा बहुत सारे ट्रीटमेंट किए जाते हैं। फिर वर्ल्ड ऑफ यूनिकॉर्न, ये award, sorry award of unicorn क्या है, अवार्ड ऑफ यूनिकॉर्न की स्थापना भी असम में की गई है, काजीरंगा नेशनल पार्क में। जो वन, वन हॉर्न राइनो होते हैं, एक सींग वाले जो गैंडे होते हैं, उनके संरक्षण के लिए ये प्रोग्राम शुरू हुआ है। फिर असम के जो सीएम हैं, चीफ मिनिस्टर हैं, वो कौन है? हेमंत विश्व शर्मा। हेमंत विश्वा शर्मा है, वो कौन है? वो असम के चीफ मिनिस्टर हैं, तो इनका नाम भी आपको याद रखना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, network readiness index. Network readiness index में इंडिया का कौन सा रैंक है? तो इंडिया का रैंक है 61। लास्ट ईयर जो रैंक था वो 67 था, अभी 61 रैंक हो गया है। इसके अंतर्गत चार चीज़ें होती हैं जो इसका पैरामीटर होती हैं, जिसमें टेक्नोलॉजी, तकनीकी प्रभाव किस तरीके से उसका इफेक्ट है, लोग मतलब पब्लिक और शासन मतलब गवर्नेंस। तो चार चीज़ों के बेसिस पे ये इंडेक्स का रैंकिंग तैयार होता है। तो आपको याद रखना है ये कौन सा इंडेक्स है, नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स। मैंने एक इंडेक्स वाला वीडियो अपलोड किया था, यदि आपने नहीं देखा है तो आप देख लीजिए, क्योंकि एग्जाम में इंडेक्स से रिलेटेड एक ना एक क्वेश्चन पूछा जाता है।
जैसे H D I index, human development index कौन निकालता है, कौन सी संस्था निकालती है इसको? यूएनडीपी निकालती है। What is the full form of UNDP? United Nation Development Programme. UNDP ने जो एचडीआई इंडेक्स निकाला था 2022 वाला, उसमें इंडिया का रैंक कौन सा था? 132 था, याद रखिएगा। फिर जेंडर गैप इंडेक्स जो है वो जेंडर गैप इंडेक्स में इंडिया का रैंक कौन सा है? 135 है। और अगर आपसे पूछा जाए कि विश्व शांति सूचकांक में भी इंडिया का रैंक कौन सा है, तो दो इंडेक्स याद रखना है, 135 जेंडर गैप इंडेक्स में भी रैंक है, और जो शांति है, पीस है जो, उसमें भी जो इंडिया का रैंक है वो कौन सा है? 135 है। तो ये दोनों I hope आपको याद हो गए होंगे। फिर यदि पूछा जाता है कि विश्व खुशहाली सूचकांक में कौन सा रैंक है इंडिया का, तो खुशी से अक्सर क्या हो जाता है, लोगों का 36 का आंकड़ा चलता है, वो खुश नहीं रह पाते हैं। तो याद रखिएगा कि 136। और वैसे भी अगर आपको 135 याद है कि शांति में तो 135 है, लेकिन शांति भंग होगी कब होगी? जब 36 का आंकड़ा होगा। तो खुशी इंडेक्स में विश्व खुशहाली सूचकांक में इंडिया का रैंक 136 है, ये आपको याद करना है। फिर world hunger index, world hunger index में विश्व भुखमरी सूचकांक में इंडिया का रैंक कौन सा है? सातवां है। तो भारत के लोग तो साथ साथ भूखे भी रह लेते हैं, तो याद रखिएगा कि 107वां रैंक जो है वो विश्व भुखमरी सूचकांक में भारत का है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, और इसको मोस्ट इम्पॉर्टेंट मार्क कीजिएगा क्योंकि कंप्यूटर जो है वो प्रीलिम्स और मेंस दोनों में है mppsc के, तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं कि 25 से 26 नवंबर 2022 को 25वां ई गवर्नेंस का आयोजन, ई गवर्नेंस सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो ये किया जाना है जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर में होने वाला है। कौन से नंबर का ई गवर्नेंस समिट है ये? 25, मतलब 25वें नंबर का समिट है। और ये कब होना है ई गवर्नेंस समिट? ये होना है प-, 25 से 26 नवंबर। तो ऐसा याद कर लीजिए कि 25 से 26 नवंबर को होना है और 25वें नंबर का है। और कहाँ होना है? तो जम्मू कश्मीर में होना है। ई गवर्नेंस प्लान इंडिया में कब आया, यदि आपको पता है तो ये कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, छठवीं बार ATP final tournament, final tennis tournament का खिताब किसने जीता है? तो ये बहुत ही महान प्लेयर है, इनका नाम आप सभी ने सुना होगा, नोवाक जोकोविच। जोकोविच ये कहाँ के हैं? तो इनका संबंध सर्बिया से है और ये छठवीं बार जीता है। कौन सा खिताब है ये? एटीपी फाइनल टूर्नामेंट है, टेनिस का टूर्नामेंट है, ये टेनिस खेलते हैं। किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने जीता है, तो इनका नाम आप याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेसीबी साहित्य पुरस्कार किसने जीता है? तो ये खालिद जावेद। जेसीबी पुरस्कार साहित्य से रिलेटेड है, ये जीता है खालिद जावेद ने। ओके, फिर एक है क्वेश्चन गपी। ये गपी क्या है? गपी होता है global partnership of artificial intelligence.
Who is the father of AI, ये बहुत पूछा, मतलब बहुत सारे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। इसका आंसर है जॉन मथाई। ये नाम आपको कभी भी नहीं भूलना है। फादर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो कौन है? जॉन मथाई है। तो global partnership of artificial <coughs> sorry global partnership of artificial intelligence की अध्यक्षता 2022-23 में हमारा प्यारा भारत करने वाला है। तो ये आपको याद रखना है। आपको एग्जाम में एब्रीविएशन के रूप में जी पी ए आई का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है, तो इसको याद रखिएगा, global partnership of artificial intelligence. ये 2022-23 में इसकी अध्यक्षता कौन सा देश करने वाला है? तो अपना प्यारा भारत करने वाला है। तो ये 22 नवंबर के करंट अफेयर थे। जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है केवल मैंने वही डिस्कस किए हैं। अब हम 23 नवंबर का करंट अफेयर देखते हैं कि आज कौन-कौन से इम्पोर्टेंट करंट अफेयर हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, विश्व मत्स्य दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड फिशरीज डे, तो ये मनाया जाता है 21 नवंबर को, ये आपको याद रखना है। और इस, इस बार ये सेलिब्रेट कहाँ पर किया गया? तो दमन में किया गया, याद रखिएगा। विश्व बाल दिवस कब मनाते हैं? तो भारत में तो जो मनाते हैं वो बाल दिवस कब मनाते हैं? 14 नवंबर को मनाते हैं। लेकिन विश्व बाल दिवस का आयोजन किया जाता है 20 नवंबर को, आप याद रखिएगा इसको। फिर ब्लू रेवोल्यूशन, नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो नीली क्रांति का संबंध मछली उत्पादन से है। ओके, आपको बताना है कि पिंक रेवोल्यूशन, पिंक मतलब गुलाबी क्रांति का संबंध किससे है, ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। ओके, फिर भारतीय सेना ने कहाँ पर एकीकृत अग्नि शक्ति अभ्यास का प्रारंभ किया है? भारतीय सेना का प्रोग्राम है, कौन सा है? एकीकृत अग्नि शक्ति अभ्यास। ये हो रहा है राजस्थान के श्रीगंगानगर जिले में। और ये कहाँ पर, ये कौन सी कमान का है? तो ये दक्षिण पश्चिमी कमान का सेना का अभ्यास है। नाम क्या है? एकीकृत अग्नि शक्ति अभ्यास, इसको याद रखिएगा। फिर 21 नवंबर 2022 को किस राज्य में स्थित पुनर्निर्मित तवांग युद्ध स्मारक का आयोजन किया गया है? देखिए, आपको पता होगा कि भारत और चाइना के संबंध जो थे वो पहले बहुत अच्छे थे, हिंदी चीनी भाई भाई ऐसा कुछ कहा जाता था। फिर 1962 में चीन ने अपनी जो असलियत है वो दिखाई और भारत पर क्या किया, पीछे से वॉर किया। तो इसमें जो 1962 में जो अरुणाचल सबसे अधिक प्रभावित अगर को, कोई सा राज्य हुआ था तो वो था अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश का जो तवांग क्षेत्र है वो बहुत अधिक इफेक्ट हुआ था 1962 के वॉर से। तो नाइनटी इस मतलब उस समय से लेकर अभी तक लगभग 60 वर्ष हो चुके हैं। तो भारत और चीन के बीच में जो युद्ध हुआ था उसमें जो, जो लोग अरुणाचल प्रदेश के शहीद हुए थे उनको याद करने के लिए ये तवांग युद्ध स्मारक बनाया गया है। तो आपको एग्जाम में केवल इतना ही पूछा जाएगा कि तवांग युद्ध स्मारक का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है। आपको वो नॉर्थ ईस्ट के ही चार स्टेट दे देगा, तो आपको याद रखना है कि अरुणाचल प्रदेश में हुआ है।
अरुणाचल प्रदेश के जो सीएम है वो कौन है? पेमा खांडू, इनका नाम याद रखिएगा। अरुणाचल प्रदेश का एक क्वेश्चन हमेशा पेपर में पूछा जाता है कि सबसे कम डेंसिटी अगर किसी स्टेट की है तो वो अरुणाचल प्रदेश की है। यहाँ पर लगभग एक किलोमीटर में सत्रह लोग रहते हैं, तो ये आपको याद रखना है। फिर किस देश ने inter intercontinental ballistic missile ICBM बोलते हैं इसको, ये नई अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल हारसोक 17 का परीक्षण किया है। देखिए आपने देखा होगा कुछ लोग ऐसे रहते हैं जो चर्चा में आने के लिए बहुत अच्छा काम करते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे रहते हैं कि यदि वो चर्चा में नहीं है तो वो चर्चा में आने के लिए कुछ भी करते हैं। तो एक कुछ भी करने वाला देश है पागल सुल्तान नॉर्थ कोरिया। नॉर्थ कोरिया अभी थोड़ा सा मतलब ऐसा आ रहा था कि जी ट्वेंटी समिट हो गया, उसमें भी नॉर्थ कोरिया का कोई जिक्र नहीं हुआ और बहुत सारे ऐसी चीज़ें हो गई, तो नॉर्थ कोरिया चर्चा में नहीं था। तो चर्चा में आने के लिए नॉर्थ कोरिया ने क्या किया, हरसोग 17 एक आईसीबीएम मिसाइल है, इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल। अब ये इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल क्या होती है कि एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट तक ये क्या कर सकती है, हमला कर सकती है। लगभग पंद्रह हज़ार किलोमीटर से भी अधिक रेंज इन मिसाइल की हो सकती है। तो इस तरीके से जो है ये परीक्षण किसने किया है, हारसोक 17 मिसाइल का नॉर्थ कोरिया ने किया है, आपको याद रखना है। फिर इक्कीस, 21 नवंबर 2022 को खादी और ग्राम उद्योग आयोग, जिसे हम के वी आई सी बोलते हैं, खादी और ग्राम उद्योग आयोग का जो सी ई ओ है, मुख्य कार्यकारी अधिकारी, वो किसे नियुक्त किया गया है? तो विनीत कुमार। विनीत कुमार को के वी आई के जो होता है कृषि खा, खादी और ग्राम उद्योग आयोग, उसके हेड मतलब उसके सी ई ओ के रूप में नियुक्त किया गया है विनीत कुमार को। याद रखिएगा 1956 का जो एक्ट था उसके तहत के वी आई के की स्थापना की गई थी, इसको याद रखना है। फिर 21 नवंबर 2022 को किसने वनडे के लिए लिस्ट ए क्रिकेट का सबसे बड़ा निजी स्कोर बनाया है? देखिए ये स्पोर्ट्स से रिलेटेड न्यूज़ है, तो स्पोर्ट्स से रिलेटेड न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो इनका नाम है एन जगदीशन, याद रखिएगा तमिलनाडु के खिलाड़ी हैं एन जगदीशन। इसके पहले आपने इनका नाम सुना होगा। जो एन जगदीशन है, इन्होंने एक ही पारी में वनडे में कितना रन बनाया है, तो two seventy seven, two seventy seven run बनाया है, एक ही मैच में बनाया है। इसके पहले जो रिकॉर्ड था वो इंटरनेशनली देखा जाए तो भारत के खिलाड़ी रोहित शर्मा का था। कितने रन बनाए थे इन्होंने? 2014 में श्रीलंका के खिलाफ दो सौ चौंसठ रन बनाए थे। लेकिन अभी जो रन बने हैं वो कितने बने हैं, जो एन जगदीशन ने बनाए हैं वो 277 रन बनाए हैं। और ये कहाँ के खिलाड़ी हैं, तो तमिलनाडु से इनका संबंध है, याद रखना है।
पहला वानिकी विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थापित हुआ है? पहला वानिकी विश्वविद्यालय तेलंगाना में स्थापित हुआ है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क करिएगा। फिर हाल ही में घर वेब पोर्टल किसने शुरू किया है? अब ये घर वेब पोर्टल क्या है? तो ये जो बच्चे घर पर रहते हैं या जैसे पढ़ाई करने के लिए कहीं बाहर जाते हैं तो उनकी निगरानी करने के लिए उनकी डिजिटली ट्रैकिंग हो सके, ताकि कुछ बच्चे गुमशुदा ना हो, उनके साथ किसी भी प्रकार का कोई छल कपट छलावा ना हो सके, तो उन उन पर नज़र रखने के लिए एक घर वेब पोर्टल शुरू हुआ है, जो किसने किया है? राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने लॉन्च किया है। याद रखिएगा। क्या घर घर वेब पोर्टल का संबंध किससे है? तो डिजिटली ट्रैकिंग निगरानी से है। हाथी मृत्यु लेखा हा, हाथी मृत्यु लेखा परीक्षा पेश करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? तो ये सब इनोवेशन साउथ में अधिक होता है, तो ये बना है तमिलनाडु। आपको पता होगा कि केरल, तमिलनाडु यहाँ पर जो है वो हाथियों की संख्या अधिक है और हाथी के संरक्षण के लिए बहुत सारे कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। तो हाथी का जो जितने भी हाथियों की डेथ होती है उनका ऑडिट करने के लिए, उनका लेखा जोखा परीक्षण करने के लिए कि पहले कितने हाथी थे अब कितने हाथी हैं, ये सब जो लेखा जोखा करने का काम कौन सा गवर्नमेंट करने वाला है? तमिलनाडु करने वाला है। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर का क्या नाम है? स्टालिन। ए के स्टालिन यहाँ के कौन है? सीएम है। कहाँ के? तमिलनाडु के। तो याद रखिएगा। फिर विश्व हाथी संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 12 अगस्त को मनाया जाता है, याद रखिएगा। हाथियों के संरक्षण के लिए भारत सरकार ने कब कौन-कौन से अधिनियम लेके आए हैं या फिर कौन-कौन सी पर्टिकुलर योजनाएं चल रही हैं, यदि आपको पता है तो ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। फिर एक बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़ है, इसको आप ध्यान से सुनिए, समझिए कि राष्ट्रीय आत्महत्या रोकथाम रणनीति की घोषणा की तथा इसके तहत 2030 तक आत्महत्या से मृत्यु के मामलों में कितने प्रतिशत कमी लाने की प्रतिबद्धता व्यक्त की है। देखिए, भारत सरकार ने अभी आत्महत्या से होने वाली जो रोकथाम है, आत्महत्या की रोकथाम के लिए बोला है कि 2030 तक हमें क्या करना है, जितने भी आत्महत्याएं होती हैं उसमें क्या करना है, लगभग 10% की कमी लाना है। तो ये उद्देश्य है सरकार का 2030 तक। अब ये लोग आत्महत्याएं क्यों करते हैं, खासकर जो पढ़ने वाले बच्चों हैं उनमें जो डिप्रेशन है, उनमें जो कंपटीशन, जो ओवर कंपटीशन की भावना आ रही है, अगर वो पास नहीं कर पाते हैं कोई एग्ज़ाम या फिर अन्य प्रकार का मेंटली डिस्टर्बेंस जो है वो यदि बच्चे को आत्महत्या की ओर ले जा रहा है तो ये बहुत ही सीरियस और बहुत ही सेंसिटिव मुद्दा है। इसको आपको भी अपनी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ के यदि आपके दोस्तों के साथ कभी कुछ ऐसा होता है तो आप उनसे बात कर सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ बातें पेरेंट्स के साथ शेयर नहीं कर सकते लोग, या फिर कोई ऐसी दिक्कत है तो आप अपने भाई बहन के साथ, आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कभी भी इतनी निराश निराशा मत लाएं जीवन में। तो ये सरकार का काफ़ी अच्छा प्रयास है आत्महत्या की रोकथाम के लिए। दस परसेंट तक कम करना है, टारगेटेड कब कब तक का है, दो हज़ार तीस तक का है, ठीक है। और अभी सरकार ने एक और प्रयास किया है, जो प्रयास है कि हर हर ज़िले में एक मनोरोग विभाग खोला जाएगा जिसमें लोग अपना जाके मेंटली चेकअप करा सकते हैं। और फिर आठ वर्ष के बाद, मतलब आठ वर्ष तक शैक्षणिक पाठ्यक्रम में भी मनोरोग जो शैक्षिक शिक्षा है वो चैप्टर जोड़ा जाएगा। फिर ग्रीन पीस शिपिंग के लिए नेशनल एक्सीलेंस सेंटर की स्थापना कहाँ पर की जाएगी? ये क्या है? ग्रीन पीस शिपिंग के लिए नेशनल एक्सीलेंस सेंटर की स्थापना कौन करेगा? तो सर्बानंद सो, सोनोवाल जी जो मिनिस्टर हैं उन्होंने बोला है कि स्वच्छ ऊर्जा के लिए, स्वच्छ ऊर्जा के लिए किया जाएगा। क्या है ये? नेशनल एक्सीलेंस सेंटर। इसमें कार्बन न्यूट्रल पोर्टल भी लॉन्च किया जाएगा। तो ये आपको याद रखना है। आपको बताना है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, मैंने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल पर लेक्चर बनाया है, यदि आपने नहीं देखा है तो आप उसको ध्यान से देखिए और याद कर लीजिए। सत्रह लक्ष्य हैं, इसको हमें दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार तीस तक का टारगेट रखा है कंप्लीट करने का। कौन से लक्ष्य में क्या बोला गया है, उसके लिए कौन-कौन सी योजनाएं चल रही हैं, ये आपको मेंस में भी पूछा जा सकता है। फिर आज का आपका जो क्वेश्चन ऑफ द डे है वो है भारत कब तक शून्य कार्बन उत्सर्जक बन जाएगा। ये क्वेश्चन मैंने कई बार डिस्कस किया है, यदि आपने मेरे लेक्चर्स देखे हैं तो आपको डेफिनेटली इसका आंसर पता होगा। भारत कब तक शून्य कार्बन उत्सर्जक बन जाएगा, ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। ये आज के आज का करंट अफेयर था और कल का करंट अफेयर था। आई होप आपको ये पॉइंट समझ में आ गए होंगे। आपको एक से दो बार लेक्चर को सुनना है, नोट करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं सारे पीडीएफ डाल देती हूँ, आप वहाँ से भी देख सकते हैं, रिवाइज़ कर सकते हैं। और आप लोग लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much. और please press the bell icon ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।